गाइस तो यूट्यूब के इस फीचर का इस्तेमाल करके आप अपनी शॉर्ट वीडियो पे काफ़ी अच्छे खासे व्यूज़ ला सकते हो। मैंने इस फीचर का इस्तेमाल करके अपनी एक शॉर्ट वीडियो पब्लिश की थी, तो उस वीडियो पे जो है तेरह मिनट में चार सौ सैंतीस व्यूज़ आ गए थे और साथ ही जितनी बार मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर रहा था उतनी बार जो है उस वीडियो के ऊपर काफ़ी अच्छे खासे व्यूज़ बढ़ रहे थे और आप यहाँ पे देख भी सकते हो। तो आप भी जो है सेम चीज़ को करके अपनी शॉर्ट वीडियो पर काफ़ी अच्छे खासे व्यूज़ ला सकते हो। इस फीचर का नाम है youtube shorts thumbnail. अब ये जो thumbnail का फीचर है ना, इसमें क्या दिक्कत है कि इस पे आप जो है कस्टम thumbnail जो है नहीं लगा सकते हो, लेकिन मैं आपको एक तरीका बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप जो है अपनी शॉर्ट वीडियो के ऊपर कस्टम thumbnail लगा पाओगे। तो इसके लिए क्या करना है आपको कि सबसे पहले आप एक thumbnail बना लेना। तो thumbnail का साइज़ मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे आपको पिक्सल लैब में आना है और यहाँ पे जो ऊपर थ्री डॉट है इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद इमेज साइज़ पर क्लिक करना है और यहाँ पे जो है कस्टम पे क्लिक करना है और आपको यूट्यूब thumbnail पे क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है बारह सौ अस्सी और सात सौ बीस, तो आपको जो है इन दोनों को बदल देना है। बारह सौ अस्सी की जगह आपको सात सौ बीस कर देना है और जो आपका सात सौ बीस लिखा है यहाँ पे आपको बारह सौ अस्सी कर देना है और ओके कर देना है। तो आपको जो है शॉर्ट वीडियो के लिए जो thumbnail का साइज़ है वो यहाँ पे मिल जाएगा। अब जो है आप इस पे जो है अपना thumbnail बना लीजिए। thumbnail बनाने के बाद आपको दूसरा काम ये करना है कि आपकी जो शॉर्ट वीडियो है उसे आप एडिट कर लीजिए और एडिट करते समय वीडियो के लास्ट में ये जो thumbnail है इसे यहाँ पे लगा दीजिए कम से कम दो या तीन सेकंड के लिए, या फिर आप जो है वीडियो के ऊपर जो सेकंड लेयर होती है उसमें भी आप इस thumbnail को लगा सकते हैं वीडियो के लास्ट में। तो दो या तीन सेकंड के लिए लगा देना और इसको जो है पूरे इस तरीके से फ्रेम में कर देना, मतलब कि पूरे फुल स्क्रीन पे इस तरीके से आपका thumbnail शो होना चाहिए। इसके बाद जो है आप अपने वीडियो को सेव कर लीजिए और वीडियो को सेव करने के बाद आपको क्या करना है कि आपको आना है अपने यूट्यूब एप्लीकेशन पे। इसके बाद यहाँ नीचे एक प्लस का आइकन होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ ऑप्शन आएंगे, तो यहाँ अपलोड आ वीडियो, इस पर क्लिक करके आपकी जो भी शॉर्ट वीडियो है उसे यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद ये पेज आएगा, तो यहाँ नीचे नेक्स्ट होगा, नेक्स्ट पे क्लिक करना। फिर अगले पेज पे ऊपर नेक्स्ट का ऑप्शन होगा, तो यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। इसके बाद आपके सामने ऐड डिटेल का ये पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ऊपर आपको कोने में एक छोटा सा thumbnail देखने को मिलेगा, जिसके ऊपर आपको एक पेंसिल का आइकन देखने को मिलेगा। आपको इस पेंसिल के आइकन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने जो है आपकी वीडियो कुछ इस तरीके से आ जाएगी और वीडियो के नीचे आपको एक टाइमलाइन देखने को मिलेगी। अब इस टाइमलाइन में आपको आपकी वीडियो के सारे फ्रेम देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे आप जो है कर्सर को आगे या पीछे ले जाके आपकी वीडियो के सारे फ्रेम देख सकते हो। तो जहाँ पे भी आप जो है कर्सर को ले जाओगे तो वीडियो का वो जो फ्रेम होगा वो हाईलाइटेड हो जाएगा। तो इसका मतलब यही है कि आप जो है इस फ्रेम को अपनी शॉर्ट वीडियो के लिए यहाँ पे thumbnail के रूप में सेट कर सकते हो। बट हमने जो है अपनी वीडियो में ऑलरेडी एक thumbnail लगा के रखा है जो कि लास्ट में है। तो हम क्या करेंगे कि वीडियो के लास्ट में जाएंगे और जो हमारा thumbnail है उस पर ये जो है कर्सर ला के रख देंगे। तो इससे क्या होगा कि हमारा जो thumbnail है वो हाईलाइटेड हो जाएगा और इसके बाद हम जो है डन पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम डन पे क्लिक करेंगे तो इसके बाद देखिए हमारा जो thumbnail है वो यहाँ पे लग चुका है ऐड डिटेल के पेज पे।
और इसके बाद जो भी हमारा टाइटल है वो हम लिख लेंगे। टाइटल लिखने के बाद जो है अपलोड शॉर्ट पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हमारी जो है शॉर्ट अपलोड हो जाएगी तो उसके बाद देखिए कि जो हमारी वीडियो का thumbnail है, मतलब कि शॉर्ट वीडियो का thumbnail है, वो हमारा कस्टम thumbnail ही शो करेगा। और जब हम वीडियो को पब्लिश कर देंगे तो उसके बाद ये जो thumbnail है ना वो हर जगह पे दिखाई देगा। ये आपको जो है चैनल के पेज पे जो वीडियो का सेक्शन होता है तो वीडियो पे दिखाई देगा, साथ में जो शॉर्ट का सेक्शन होता है तो shorts के अंदर भी दिखाई देगा, होम पेज पे जो शॉर्ट्स का सेक्शन होता है वहाँ पे भी दिखाई देगा, प्लेलिस्ट के अंदर भी दिखाई देगा, और साथ ही ब्राउजर फीचर में, सर्चेस में, सजेशन में, हर जगह पे जो है ये आपकी वीडियो के ऊपर दिखाई देगा। अब ये कहाँ नहीं दिखाई देगा मैं बता देता हूँ। जो शॉर्ट फीड होता है ना उसके अंदर जो है आपकी वीडियो का जो thumbnail है वो देखने को नहीं मिलेगा। वहाँ पे यूट्यूब जो है ऑटोमेटिकली अपना जो है thumbnail सेट करेगा। उसके अलावा जो है हर जगह पे आपका ये जो शॉर्ट का thumbnail होगा वो शो होगा, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और इस तरीके से आप जो है अपनी वीडियो पे कस्टम thumbnail लगा सकते हो और काफ़ी अच्छे खासे व्यूज़ भी ला सकते हो। गाइस I hope कि आपको ये जो है टिप्स एंड ट्रिक्स पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।